अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to Tarannum food club. आज मैं बनाने जा रही हूँ Kerala style fish curry. वैसे तो फ़िश सभी जगहों में कंज्यूम किया जाता है, लेकिन कोस्टल एरिया के लोगों के डाइट में फ़िश एक मेन डिश होता है। इसे अलग अलग तरीक़ों से बनाया जाता है, लेकिन इंडिया में बंगाली स्टाइल और Kerala Style ज़्यादा फेमस है। तो आज मैं Kerala Style में fish curry बना रही हूँ। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने वन के जी sea bream fish ली हूँ। आप चाहे तो कोई भी फ़िश ले सकते हैं। sea bream मेरे बच्चे बहुत ही पसंद करते हैं और इसमें कांटा भी बहुत कम होता है। टू Medium Size के प्याज को मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। दो Medium Size के टमाटर को रफली चॉप कर ली हूँ। फ्रेश ग्रेटेड नारियल one cup, one cup करी पत्ता, चार से पाँच हरी मिर्च इस तरह से कट कर लेना है। चॉप धनिया पत्ती, हाफ टी स्पून मेथी, 1 Teaspoon सरसों, इसे राई भी कहते हैं, हाफ टी स्पून हल्दी, 1 Teaspoon कश्मीरी मिर्च, तीखी वाली मिर्च भी ले सकते हैं, 1 Teaspoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा, पाँच tablespoon coconut oil, two spoon ginger garlic paste. सारी तैयारी हो चुकी है, अब इसे पकाना शुरू करते हैं। Fish curry के लिए मैंने कढ़ाई लिया है, तीन Tablespoon Coconut Oil डाल रही हूँ। ऑयल गर्म हो चुका है, अब मैं इसमें प्याज ऐड करूँगी। तो यहाँ मैं प्याज ऐड कर रही हूँ, इसे अच्छे से मिला लें। प्याज को हमें सिर्फ सॉफ्ट करना है, इसे ब्राउन नहीं करना है। प्याज सॉफ्ट हो चुका है, अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ और इसे भी अच्छे से पका लेना है। साथ ही Curry Leaves डाल रही हूँ, इसे भी मिला लें। Grated Coconut भी शामिल कर लेना है, इसे भी अच्छे से मिला ले और इसे पका ले अच्छे से। और टमाटर इसे भी मिला ले। सारे INGREDIENTS को तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। तीन से चार मिनट हो चुका है और ये अच्छे से पक चुका है। सारे मसाले को जार में डाल दे रही हूँ और इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। ढक्कन लगा दिया है, अब मैं इसे पीस लूँगी। अब ये मसाला ब्लेंड हो चुका है। हमें करी के लिए इस तरह का कंसिस्टेंसी चाहिए। सेम कढ़ाई में Coconut Oil डाल रही हूँ। ऑयल गर्म हो चुका है, अब मैं इसमें मेथी और सरसों ऐड कर दूँगी। मेथी और सरसों को ऑयल में अच्छी तरह से पका लें। देखिए ये अच्छी तरह से पक चुका है। अब मैं इसमें हरी मिर्च ऐड करूँगी। तो यहाँ मैं हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ।
Kerala fish curry बना रही हूँ तो इसलिए मैं इस Curry Leaf का ज़्यादा इस्तेमाल कर रही हूँ। अब मैं ब्लेंड किया हुआ मसाला ऐड करूँगी। मसाले ऐड कर रही हूँ। जार में बचे हुए मसाले को भी पानी डालकर इसे भी ऐड करूँगी। बचे हुए मसाले को भी ऐड कर दे रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिला लें और इसे चार से पाँच मिनट तक ढककर पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुका है, अब मैं इसे चेक कर लूँगी। मसाले अच्छी तरह से पके नहीं हैं, इसे अच्छी तरह से हमें भूनना है। अब मैं यहाँ वन Teaspoon नमक डाल रही हूँ, इसे अच्छे से मिला लें। साथ में मसाले ऐड करूँगी, हल्दी, ज़ीरा, धनिया और कश्मीरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। इसे मिला लें और दो मिनट के लिए इसे पका लें। मसाले में 1 Cup पानी डाल रही हूँ, इसे अच्छे से मिला लें। मसाला इतना पकाना है कि मसाले से ऑयल सेपरेट हो जाए। मसाले को मीडियम फ्लेम में पकाएं, इससे बहुत ही बढ़िया आपको रिज़ल्ट मिलेगा। तो यहाँ मैं पाँच मिनट के लिए ढककर पका ले रही हूँ। तो देखिए मसाला ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, मसाले से ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब मैं मसालों को इतना भूनूंगी कि ये ड्राई हो जाए। तो देखिए मैं अच्छी तरह से भून ली हूँ। अब मैं मसाले में डेढ़ गिलास पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ मैं डेढ़ गिलास पानी ऐड कर दे रही हूँ। इसे अच्छे से मिला लें। मसाले में उबाल आने के बाद हम मछली ऐड कर देंगे। तो यहाँ मैं एक एक करके मछली ऐड कर दूँगी। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आप मेरी मेथड से Kerala fish curry बनाएंगे तो बहुत ही मज़े की बनेगी और मुझे कमेंट ज़रूर करें कि आपकी fish curry कैसी बनी। धनिया पत्ती ऐड कर रही हूँ। इसे ज़्यादा चलाना नहीं है, नहीं तो मछली टूट जाएंगे। यहाँ मैंने फ़िश को फ्राई नहीं किया था, डायरेक्ट कच्चे फ़िश को मसाले में डाल दी थी। तो फ़िश को पकने में चौदह से पंद्रह मिनट लग जाएंगे। पंद्रह मिनट हो चुका है, अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है, फ़िश अच्छी तरह से पक चुका है। तो चले डिलीशियस fish curry को डिश आउट कर लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है या आप फिर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thanks for watching.